आप सभी का स्वागत है सक्सेस की 98 के चैनल के उपर दोपहर का तीन बज चुका है और डेली तीन बज़े आपका GKGS करेंट अफ़ेर का कोस्टन का एक सेट चलता है और इस सेट में जितने भी परस्त मैं आप सभी को करवाता हूँ न हर एक परस्त अपने आप में बहुत बह कर डेली अगर आप क्लास एटेंड करते हैं आप एक मेने के बाद बोलेंगे भाईया जो इपॉर्टेंट कोस्टन का सेट है ना बहुत सारा कोस्टन ऐसा है ना जो हमारे एक्जाम में कॉमन फसर है और हर एक कोस्टन के लिए आपको टाइम दिया जाएगा मातर 30 सिकेंड क उससे भी कम इसके अंतरगत ही आपको बताना है एंसर क्या होगा और यहां पढ़ना अपने आपको जज़ भी करना है कि हम जो पढ़ाई कर रहे हैं डेली तो डेली पढ़ाई कर रहे हैं GS का, Current Affair का, GK का उसमें हम क्वेस्टन कर पा रहे हैं कि लिए कर पा रहे हैं पूरा नीली करांती किस से संबंदित है इसका एंसर तो आप सभी देना ही देना है साथ में यह भी बताना कि नीली करांती का जनक किसको बोला जाता है दोनों जो मैंने बोला दोनों चीजी important है हाला कि मैं देख पा रहा हूँ आज के class का notification जो है आपके पास गया ही नहीं है पहर में तीन बजे आप class का timing जो है वो याद रखिएगा इतने बजे आपका class चलेगा ही चलेगा और हो सके ना एक request है आज का notification गया नहीं है मुझे दिख रहा है तो एक बार ना जितने लोग भी देख रहे है class को share कर दीजेगा क्यूंकि आज के class का notification गया ही नहीं है इसका answer क्या होगा आप सभी क्या बोल रहे है पहले question का answer प्रिसिंग ये तो सभी बोल रहे है बिसनुव answer गलती है दुर्गेश पटेल दुर्गेश पटेल बोल रहे है बिसनुव देव एक बाप याद रखिएगा notification एक बाप याद रखिया दुर्गेश पटेल जो है ना दुर्गेश पटेल वो किसका बुलू रिगोलीशन किसे समद्धी थे एंसर फिसिंग होगा फिसिंग हीरा लाल चौधरी बिल्कुल सही एक एंसर आ रहा है आपका ये तो सभी सही बोल रहे है आपका फिसिंग मच्री पकड़ने से समद्धी थे लेकिन इसके जनक न दो लोगों को बोला जाता है एक तो कॉमेंट से मुझे एंसर दिखा क्या एक अमार ध्यान से बोलिएगा कि नीली क्रांती का जनक न हीरा लाल चौधरी को बोला जाता है और एक इंसान को उस इंसान का नाम है आपका अरुन कृष्णन एकदम आप ये मस सोचने है न इस क्वेस्टन में कि इसका एंसर सही दे दिए काम बन गया एक्जाम में अधिक आपसे ये भी पूछता है कि नीली क्रांती के जनक किसको बोलते तो एक बार दिमाग में बोल दो धीरालाल चौधरी और अरून कृष्णन ठीक है अगला को से अमारे सामने क्या बोला है एक बार ध्यान से पढ़िएगा मैं क्या बूलता थीर बजवाले क्रास में जितने भी क्वेश्सन करांगा सब इप्वाटेंट करांगा सब इप्वाटेंट आम आ क्या क्या वह एकदाम जादे कमिए भार्टिय समिधान में कौन सा मौलिक अधिकार कौन सा मौलिक अधिकार तसकरी मजबूर सा मजबूर होगा मजबूर होगा यहाँ पर मजबूर स्रम और 14 वर्ष से कम आयू के बच्चे को काम करने से प्रतिबंद करता है हमारे समिधान में ना एक अनुछेद ऐसा है जो यह बताता है ना कि 14 साल से कम बच्चे जो है वो क्याम नहीं कर सकते उनको पढ़ना चाहिए यह आपको बताना है कि इसके अंतरगत एकदम एंसर बहुत असान है एकदम जिसको दिक्कत होना भी ने चाहिए 14 का सी बोल रहे हैं आप सभी एक दम एक बात या पर रखिएगा जितने लोग भी देख रहे है ना इसका अधिकान सही आ रहा है और वो एंसर बिल्कुल सही है आपका क्या ऑप्शन डंबर आपका सी सभी बोल रहे हैं सोसन के बिरुद अधिकार आटिकल 23 क्या बात है भाई यहाँ पर अनुछेट भी बोल दिया गया आपका अनुछेट भी बता दिया गया एक एक जंग के तरह कितना अनुछेट के अंतरगत आता है तो 23 से 24 अनुछेट के अंतरगत है अच्छा समानता का अधिकार जो है वो किस अनुछेट के अंतरगत है भाई यह बताए तो यह 14-18 अनुच्छेत है अब यह थोड़ा बताए सतंत्रता का अधिकार यह किस अनुच्छेत के अंदर है तो यह भी लिख लीजेगा आप सभी 19-22 के अंतरगोत है कितना से अंतरगोत है तो 19-22 के अंतरगोत है अच्छा भहिजा हमें ये बता दीजिये न, धर में किस अधिकार का अधिकार कितने अंतरगत, तो ये हैं आपका 25 से 28 के अंतरगत, एकदम, एकदम बिमाग में रटा मार लेना, ये नहीं न, मैं आपको question रटवाने नहीं ला रहा हूं, कि डेली आप रटलू मेरे साथ, आप एक बार समझे, आ अंतरगत है, और जो मौलिक अधिकार है, ये किस देश से लिया गया है, किस देश से लेकर अपने समिधान में डाला गया है, मौलिक अधिकार, fundamental right, तो काफिर बाग बता हैं, अमेरिका से, और ये जो मौलिक अधिकार है, आपका, क्या fundamental right, ये समिधान के किस भाग में आता ह तो भाग भी याद रखिएगा, भाग क्या होगा, भाग तीन के अंतर रिताता है, देखो question मातर एक है, question जोए है न, मातर एक है आपको, लेकिन बता बहुत कुछ दियें, तो सब एक बार अच्छे से आप सभी देख लेना, एकदम question exam में फस्ता ही फस्ता है ये सब, अगला question अमारे सामने पांच नंबर है, और टाइमर स्टार्ट होता है आपका अब, question बोला है, स्वामी बीबे का नंद, हवाई अड्डा कहां पर इस्तीत है, ये आपको बताना है, हरियाना, आंध्रपरदेश, बिहार और च्छतिस गड़ में, जल्दी से, एकदम बता दीजिएगा, answer आप सभी, स्वामी बीबे का नंद, हवाई अड्डा कहां पर इस्तीत है, हरियाना में, आंध्रपरदेश में, बिहार में, या फिर आपका च्छतिस गड़ में, बारा से पैटिस एवे से अमेरिका है, एकदम, कम से कम कॉमेंट्स भी करिएगा, अपना जो भी है, क्योंकि ना, उससे याद होगा, अच्छा है, एक बात पूछे आप सबी से, अभी जो हवाई जहाज, सीबील एबियेशन गोलते हैं, उस मंतराले को, वो मंतराले अभी किसके पास है, किसी को पता है, अभी नया मंतरी मंडल का गठन हुआ है, कि सीबील एबियेशन मंतराले किसको दिया गया है, कोई बताएगा, मंद्य परदेश के हैं वो, क्या नाम है, बताइए, कौन मेरा भाई बताएगा, कि सीबील एबियेशन मंतराले किसके पास है पहला एंसर के इंपजार कर रहे हैं अभी तक एंसर नहीं आया है इसका पहला नाम अधित्य प्रभाकर बिल्कुल भाई इनका पहला कॉमेंट आया है सीविल एवियेशन मंत्राले जो है वो जोती रहे सिंध्या के पास है जो मद्य परदेश है अगला क्वस्टे नहीं हमारे सामने देखो एक बार मानोग भिका सुचांक 2020 में किस देश ने रैंटिंग में सिर्स इस्थान पराप किया है अच्छा पहले तो यह जानो न यह जो सुचांक है मानोग भिका सुचांक किस के द्वारा जारी किया जाता तो एकदम दिमाग में बैठा लेना यह सुचांक जारी किया जाता है United Nation Simetrast Development Program के द्वारा उग्दम अगर एकदम में पूछे कि मानोग भिका सुचांक यह किस के द्वारा जारी किया जाता है तो यह जारी किया जाता है UNDP के द्वारा यानि United Nation Development Program के तयक मैंने क्या बोला United Nation Development Program के द्वारा ये जारी किया जाता है और इसमें सिर्ष कौन है उससे पहले आप ये सुनो भारत का अस्थान क्या है एकदम याद रखना इंडिया का जो रैंक है ना वो 131 है कितना है 131 है भारत का अस्थान तो सिर्ष पर कौन है ये आपको बताना है इसका एंसर नौरवे तो उस बो एंसर गलती है इसका एंसर होगा क्या इसका नौरवे ОП्शन नमबर सी जो कि बहुत लोग बोल भी रहे एंसर क्या होगा आपका नौरवे ठीक है अगला question हमारे सामने, 7 number question बोड़ रहा हमारे सामने, निमलिखित में से कौन सा जील मर्द परदेश में इस्तित है आपको बताना है, 30 second का timer लगाएं, इसका answer आप सभी को बताना है, एक तो loner कोई नहीं बोलेगा, जितने मेरे भाई बेंद देख रहे हैं, क्योंकि सभी को पता है, भाया ये बहुत ना, प्रसिद जील है, और ये ना भाया महरास्ट्रा में पढ़ता है, तो इसको आप हटा दो, क्योंकि एक option आसान आ गया, बाकी तीन option में से बताएं, कि मध्य परदेश में कौन सा इस्तित है, फटा-फट, जल्दी से लोन और जील भाया दिखाई नहीं दे रहा है हमको हटना पड़ेगा ना नहीं आ जा रहा हो बीच में कॉमेंट्स करते रहे हैं, कम से कम तुसोवंग देवनात बलिव इन योर्सेल्फ सुभम अरे इतना बहुत गल्ती अंसर आ रहा है इसका, बहुत इसका गल्ती अंसर आ रहा है इसका एंसर बहुत गल्ती अंसर आ रहा है बहुत गल्ती अंसर आ रहा है एकदम याद रखिएगा कि मद्य परदेश में कौन सा जील इस्तित है तो सापूरा जिल, option number आपका 1, और बाकी जो तीनो जिल देख रहा है न, बाकी आपके सामने जो तीनो जिल देख रहा है, तीनो का तीनो जिल न, महरास्त्रा में हैं, सिर्फ एक मात, सापूरा जो जिल है न, वो मध्य परदेश में, प्लियर रहेगा न, एक बार नाम देख जो आख से और सुन लो मुझे एक बार, सापूरा जिल मध्य परदेश में, बाकी तीनो जिल जो है, वो महरास्त्रा में हैं, ठीक है, अगला question हमारे सामने, अलम्पिक होने वाला है, आपको पता है, अलम्पिक होने वाला है, हाँ भाईया, हम लोगों को पता है, टोकियो में अलम्पिक होने वाला है, बहुत बढ़िया, आपको बताना ही है, एक question अलम्पिक से लेकर आए, क्योंकि topic बहुत trending है, question बोला है, अलम्पिक में वे तिग माहा कुम्ब बोल सकते हो ओलम्पिक को बया हर खेलका तो ओलम्पिक में भारत के तरफ से पहला पदप इस इंसान ने जीता था 1952 में जीता गया था कहां पर 1952 के ओलम्पिक में जो कहां पर हुआ था हैलन्सकी में हुआ था जो फिंड्वट का राजधानी है यहां पर हुआ था इस इनसान में और यह क्यार जीते थे ब्रोंज मेडल शेती ब्रोंज मेडल किस खेल में जीते तो वेत लिफ्टिंग में उठाने वाला वेत लिफ्टिंग में में क्या नाम है उन 사건 कोई मुझे एक बात और बताएगा भारत के तरफ से पहला गोल मेडल जितने वाला ओलम्पिक में इंसान का नाम क्या है कोई बता देगा ये तो बात हो गया आप सभी का क्या बात हो गया ये तो बात हो गया कि पहला इंसान कौन था लेकिन पहला स्वाण पदक जीतने वाला ओलम्पिक में इंसान का नाम क्या है ये कौन बता पाएगा सही एंसर है इसका ना कोई बता पाएगा इसका एंसर जो मैंने पूछा स्वाण पदक कौन जीता था क्या ना मैं उनका एक भी एंसर मुझे देखने को नहीं मिल रहा है काबू बिलीव इन योर्सेल्स सुगन अभिमनु मुंडा दीपक कुमार मिलका सिंग नहीं होगा मिलका सिंग सुण पदक जीते ही नहीं नाम क्या होगा बिलकुल भाई साइब नाम अपदी है अविनौ बिंदरा दो हजार नौ में जीते थे सुण पदक भारत के लिए पहला अगला कŁस्यन हमारे सामने है आपको बाताना क्या है कोश्य न देख लो अच्छे से एकदम बेस्क क्श्न करवार तीन बजे वाले क्लास में कोश्य आप सभी को बडोली सत्यग्रा अंदुलन का लिड कौन कर रहा था इसको हेड कौन कर रहा था बताईए आप सभी इतने लोग भी देख रहे हैं बडोली सत्यग्रा अंदुलन को कौन लिड कर रहा था भाई किया नो में उनका 1928 में न अंगरेजों के दवारा लगान लगान क्या होता है भीया करड्ट talks बढ़ा दिया गया किसानों के उपर ऐसा क्या भैया हाँ और टेक्स बढ़ा कर लगान मोलते थे ना लगान बढ़ा दिया गया टेक्स बढ़ा कर 28 परतिसत कर दिया गया और इसी का बिरोध कोड़ कर रहा था और इसी के लिए एक सत्याग्रा निकाला गया था जिसका नाम क्या था बड़ोले सत्याग्रा अंदोलन तो कोई पूछेगा आपसे बाबु आप एक्जाम की तयारी करते हो न बाबु वह था क्या बताओ तो आप बोलेंगे सर हम तो सिर्फ सन्याद किये हैं और याद किये कौन किया था क्या था यह नहीं पता है तो जो पूछ रहा है न उस इंसान पता दिवा न किया जाएगा कि नसीव रटा मार रहा है पड़ नहीं रहा है अप याद आप संगे संग बोलिएगा कि अंग्रेजों के दुवारा ना लगार बढ़ा दिया गया था किसानों के उपर 28% तक बढ़ा दिया गया था किसी के बिरोध में यह अंदोलन जो है वो किया गया था 1928 में सरदार बल्लभाई पटेल के दुवारा ठीक है अगला कोस्टन हमारे सामने एक सो परतिसाथ प्रत्रम खुरा कोब्रिक प्राप्त करने वाला पहला केंद्र सासित परदेश कौन साब बन गया है कल ही का कोस्टन है करेंट अफेर का कली का कोस्टन है यह वाला कली का कोस्टन है यह वाला करेंट अफेर का मैंने आज हुआ में आपको करवाया है यह कुछ सेंग आज सुबह में आपको करवाया है तुबह आठ बजे वाले करेंट अफ्यर क्लास में आज ही करवाया है कि भारत का पहला केंद्र सासित परदेश बन गया है जो करोना कोवीड दैंटिन का उसका जो ञोवींस या आज पाईला जोश यह है वह अपने प्याहिए पिअंटल नॽोग हैना अजटे दिया गाई है राज्यपाल का ना प्ताएए लदाख ममता लदाख रुपेश बिल्कुल सही बाई लदाख के राजिपाल का नाम जितने लोग भी देख रहे हैं सबको पता है ना क्यूंकि काफी बार गला फार फार चिलाएं राधा क्रिश्ना माथूर और बगल में जञू कस्मिर वहां के ऊपरा जिपाल का नाम क्या है तो भईया मनोग सिनहा अगला कोस्यन हमारे सामने रास्ट पती के रास्ट पती के लिखित सला पर अपात काल के घोशना कर सकते हैं कौन बार रास्पती जो है न रास्पती जो आपातिकल लगाता है किसकी सलाह पर किसने सलाह करेगा इसके बाद आपातकल लगेगा ये आपको पूला है अच्छा आपात्कल qan फट accountable आते नो भाईया आप एक कीस सिखा दिये हमको कि भारत में तीन परकार का अपातकाल होता है एक राश्टिय, एक राजजवाला, राश्पति सासन और एक बित्य अपातकाल फाइनिसल इमर्जेंसी और तीनों किस अलुछेत के अंतगर आता है ये भी आप सिखा दिये आपने बोला है सबसे पहले हमारे लिए क्या देश है, सबसे पहले क्या है देश, भारत, माता की यानि सबसे पहले क्या है निस्नल, यानि राश्टिय, सबसे पहले देश, देश के अंदर क्या आता है, राज्य आता है, राज्य, स्टेट देश होगा सबसे पहले फिर राज़ी होगा फिर पईसा होगा यानि financial वित्ते कितने अनुछेद के अंतरगत आता ये भी सिखा दिये हैं चार-चार का गैप है ये 352 के अंतरगत, ये 356 के अंतरगत, ये 360 के अंतरगत एकदम कोई यह रटणी मार रहा है याद कर लेना पहले देश फिर राज फिर पैसा बावन चपन साथ एकदम याद रखना ठीक है इतने अनुछेद बावन चपन साथ किसके सला पर तो बिल्कुल भाई विसुनात गोई बावन चपन साथ स्पीकर अफ लोग साबा नहीं होगा प्रधान मंतरी ओप्सन नंबर बी क्या होगा देश के प्रधान मंतरी अगला क्वेस्टन हमारे सामने हैं यहाँ पर एकदम बता दीजिएगा क्वेस्टन उननाईस में महात्मा गांदी ने किसके खिला एक रास्ट ब्यापिस पहली बार में करवा रहा है पिछले पांच साल से पढ़ा रहा है पांच साल से आप देख लो मेरा इतियास और एक जड़ साल पहले से भी नहीं नोट सभी को दे रहा हूं साइंस का नोट कम्पुटर का नोट सब दिये और एकött कि क्वेस्ट के वह एक्वारिट एक बें सब्सक्राइब क्यों होगत बढ़िया बहुत बढ़िया भाई लोर्ट एक्वारी एक्वारी अच्ञश्ये. है किसी को पता है ये तो आप बोल दिए तो ध्यान से मुझे सुन लीजेगा ये क्या है बहुत सारा अंदोलन चालू होने लगा भारत में पता है ना बहुत सारे करांतिकारी लोग उठने लगे वो बेटा अंग्रेज को लगने लगा खराब इंडिया में इतना करांतिकारी पैदा होने लगा है अब लगरा है हम लोगों कुरसी जो है वो हिलने का टाइम आ गया है हम लोगों को कुरसी छोड़ने का टाइम आ गया है अंग्रेज को लगने लगा अंग्रेज इससे बचने के लिए क्या किया बिना अदालत के परमीशन क ना जितने भी करांटी कारी लोग थे सब को उठा उठा कर जेल में डालने लगा बिना किसी मुकदमे का उसी को क्या बोलते हैं रॉलट एक्ट बोलते हैं ठीक है एकदम याद रखेगा किसी के खिलाप गांधी जी का अंदूलन था ठीक है अगला कुर्सन अमारे सामने देखो आप सभी टाइमर 30 सिकेंड का ले लीज़े निमने में से कौन सा बिटामीन खून के ठके के लिए जिमदार है आप देखे होंगे कभी बॉडी में न कहीं चोट लग जाता है तो कभी देखेंगे लाल लग ठका पड़ जाता है उसी को बोलते हैं ब्लोड प्लोटिंग और किसकी कमी के वज़ा से होता है ये आपको बताना है एंसर क्या होगा प्यांका कुमारी काला कानून हाँ रॉलेट एट को हम लोग काला कानून भी बोलते हैं ये भी याद रखिएगा बहुत बढ़िया बिटामीन के बिटामीन के बिल्कु सही क्या बिटामीन के कमी के वज़ा से अगला कोस्ते नमारे सामने है चौदा नमबर बैरोग्राफ का अभिस्कार किसके द्वारा किया गया था ये क्या है भाईया पाबू ये कुछ है नहीं बैरोगराफ क्या होता है हवा का वायू का भार नापने के लिए इस्तमाल किया जाता है ठीक है इसका अभिस्कार 1844 में किसके द्वारा किया गया था बताईए चार सिकेंड के समय बाकी है अब समझ गए होंगे बैरोगराफ किसको बोलते हैं वायू का भार मापनिय के लिए इस्तेमाल किया जाता है एंसर बोलो आप सभी अरे बड़ा एंसर इसका गलती आ रहा है इसका एंसर इतने गलती कहें आ रहा है कुछ एंसर इसका सही आ रहा है बाकी एंसर से गलती आ रहा है एकदम याद रखिएगा लुसिन वीडी option number A होगा इस question का answer अधिकास गलती आ रहा है एकदम option number A होगा देखो अराम से देखो इसको पूरा लाल रंका क्या लगा दिये टिकुली एकदम याद रखिएगा बिंदी अगला question हमारे सामने सैफले राइट किसका एक आयस्क या फिर खनीज है या आपको बताना है जल्दी से पताफ़ट mercury का molbenanum का या फिर silver का या फिर आपका जीन का जल्दी से एकदम answer अच्छा कभी कबाल आप जो पढ़ते हैं GKS current affair अब बस question को पढ़ते हैं क्या अगर मैं सिर्फ question करा कर निकलू ना दस मिनट भी हमको नहीं लगए को आट लेने में दस मिनट भी नहीं लगेगा लेकिन मैं बोलता हो ना आप भी ना मेरे जैसा पढ़िए एकदम कोई भी question है उसके हर option के बारे में जो पढ़ने लाइके वो पढ़िए जैसे आपको बोला जाएगा mercury का atomic number क्या है तो बोलिएगा भाईया 80 है इसका क्या है 42 silver कितने पढ़ाता है तो बच्चे बच्पन से पढ़ते आ रहा है 47 पर gene कितने पढ़ाता है तो भाईया 30 पर आता है यह सब नो चीज याद रखना भाई जो ग्रुप D का एक्जाम देने जा रहा है मैं न बोल रहा हूं न अब टाइम निकाल कर एक से पचास तक रटा मागी atomic number अगर मैं बोरू uranium कितने पढ़ाता है तो बांबे पे एकदम दिमाग में बठा लो बाबू इसका एंसर क्या होगा कहां गया कोस्टेन यार जींक होगा जींक मरकरी कहें बोल रहे है जींक होगा जींक इसका एंसर जींक होगा बाबू इसका एंसर जींक होगा जींक होगा जींक जींक होगा एंसर एंसर गलती आ रहा इसका अगला कोस्ते नमारे सामने दुनिया का सबसे उच्छा रेत महल कहां पर बनाया गया करेंट अफ्यर अगर सुबह में उठकर आप पड़ रहे न तो यह सब का एंसर आपको देना चाहिए क्यों देंगे हम करेंट पर क्वेशन अब एक साल पुछेंगे तो हम दे देंगे क्या एक साल पुछाना नहीं एक दो दिन पर ही लेका है भाईया करेंट अफ्यर सुबह उठकर कितना पड़ है दिमाग में न प्रेसर बहुत आपू करेंट अफ्यर ना सुबह उठकर 15-20 मिन को सबी लाजवा पड़ातें कोई भी टीचर कितना कुष्ण आपकराता करेंट अफ्यर का भाईया दोस से 11 कोसन को पड़ने में टाइम कितना लगेगा तो सुबह उठकर करेंट अफ्यर का कामी इतना है कि हमको 10 मिनट पढ़ो डेली एक मैना करेंट अफ्यर 10 मिनट देली क कबर हो जाएगा सिंसर क्या होग गधेนट मार्क सबसे बालू का सबसे बड़ा माहल जो है वह कहां बनाया गया है देनमार्क भी बनाया गया है AGHLANA location नमारे सामने और टाइमर इस्टार्ट होता आपका दामोदर घाटी मिगम भारत की पहली बहु उदे सिनदी घाटी पर योजना है किस वर्स में शुरू की गई थी यह आपको बताना है जल्दी से पटाफ़ट सर आपको सब कुछ आपा है क्या देखो एक बाद बता रहे हैं सर आपको सब कुछ आता है क्या सब कैसे पढ़ातें मैं रॉइनत करकर जो अगर निकाला होगा ना गहनत करकर जो आदमी वह कोई भी सब्जेकट पढ़ा सकता है ड्गाइभाई बहुत सिंपल तरीका है बाबू कोई अगर एक्साम की तयारी करो है में कुछ भी बढ़ा सकता है किसी को कब इसमे नी कोई अब विश्वास नहीं करोगे आज के डेट में लेप एसेशी वाले बच्चों को और है वोल दिया जाए ना बाबो तुम्हारे एक्जाम में दो टॉपिक आएगा थोड़ा सा सुन लीजे मेरा बात थोड़ा सा टाइम लेंगे आप सभी का क्या क्या भाईया एक तो आपका डियाई आएगा और एक आएगा आपका पजल तो आधा लोग ना बिहोस हो जाएंगे और वो भी पजल रहाई लेबल का जो बनेगा ही नहीं किसी से बैंक पियो से भी कैट लेबल का कैट लेबल का पियो जो सबसे टॉफ है और डियाई भी सबसे टॉफ जो एक और डियाई करने में डिर घंट टाइम लएगा वो डियाई विश्वास नहीं करोगे कसम खाकर बोल कभी नहीं भगवान कसल खाकर बोल रहे हैं और आप वो दियाई देखो गए ना मैं वीडियो दिखाया भी आपको हमारा चनल दूपर आप देखो तो बोलगे यहीं दियाई तो करने में आदा घंटे का समय इतना मेरा लग गया था ना इतना अब बिस्वास नहीं करोगे एक समय न बहुत दो बता चुकिए कि इसका एंसर क्या होगा बता ही है साथ जुलाई 1948 बिलकुल भाई साथ जुलाई 1948 में किया गया था ठीक है अगला क्वेस्टेन हमारे सामने टाइमर स्टार्ट होता है अब पहला कुत्रिंग और किस देश के द्वारा लॉंज किया गया था बता दीएगा एकदाम ही पॉर्टेंट कोश्चन है 1957 में पता है कि स्पूटनिक 1 आया था एकदाम याब रखिएगा तब इस पूटनिक लिखिये दिये भाईया तब तो सभी बोल देंगे क्योंकि भाईया अभी स्पूटनिक 5 ना भैक्जिन निकला भैक्जिन रसिया का ह है इसका एंसर क्या होगा आपका प्रांस ब्रिटेन इवेस एस एस आर तो एंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नॉमबर आपका एक है अगला कोश्चन हमारे सामने है टाइमर स्टार्ट होता है आप सभी का अब भगवान महावीर वंज्यू अभ्यारण कहां पर इसकी जल्दी से भगवान महावीर वंज्यू अभ्यारण कहां पर इस्तित है जहांके मुख मंत्री न भया प्रमोर्ट सावंत है यह करनातका का तो योदोरप्पा है पंजाब का अमने काप्टन सिंग है राजस्थान का भईया असोग गहलो थै बचा हमारे सामने गोवा तो अंसर क्या हो जाएगा गोवा ठीक है अगला कोश्चन हमारे सामने जून के महीना में जी एस्ट से गूड़े सर्विस टेक्स से भारत को कितना राजस्था हुआ है बताईए जी एस्ट के मध्यम से न केंडर सरकार को कितना पैसा का अमधनी हुआ है जून के महीने में ये आपको बताना है दो से तीन दिन पहले का करेंट अफ़ेर का क्वेस्टन है ये वाला क्या होगा इसका एंसर बताईए तूबाजीत गोवा पी एस स्रिधर पिल्लाई राज्युपाल है गोवा के अकरनाटका का थावर्चंद गैलोथ इसका एंसर क्या होगा परे बापरे बहुत बढ़िया भाई जित्तु कुल दीप तुसार दीपक सिन गुपता बहुत बढ़िया भाई क्या बात है भाई ये राज सिसो दिया प्रकास रोए भाई बहुत बढ़िया कि आभी डाता कम से कम याद रखे है बहुत हमको लगा ना ये क्वेस्टन में उठा रहा था कर इंटरफेर से मुझे लगा बहुत लोग गल्ती देंगे डाता को याद नहीं करता है लेकिन भा बानवे हज्यार आट सो उन्चास करोर रूप है बिल्कुल सही भाई लवले अगला क्वेस्टन ये क्वेस्टन आपको याद है एंटी पीसी सीबीटी वन में आया था से सी का 10 प्लस 12 का एकजाम में आया था और जब मैं एकजाम कर रिव्यू करवाया था उस दिन मैंने आपको अपने नोट्स भी खोल कर दिखाया था वेब साधित को अंग्रेज निर्वासित करकर कहां भेजा था किस जेल में बता दीजिए एक लोग इग्जाम का क्वेस्टन है यह वाला क्या होगा इसका एंसर रंगून मोहित बिल्कुल सही option number हमारा C रंगून बिल्कुल अगला क्वेस्टन हमारे सामने किताब किसके द्वारा लिखा गया है यह हमको नहीं पता है क्यों नहीं पता है मैं करेंट अफ्यर क्लास में आपको पहले आपको यह पता है आपकी एक्जाम में आपको पता है कि नहीं पता है हाँ भया लेखक और किताब से क्लास में जितना भी नया किताब आता सब करवाते हैं अगर आप इसका अच्छे से करेंगे न तो एक्जाम बहुत दूर नहीं है अगर महनत में जाने को हम लोग का समय में 14 पंद्र में विश्वास नहीं करोगे ऐसे टीचर पढ़ाने वाला मतलब बहुत कम था और लाइन वीडियो में कोई टीचर आकर मोटिवेट करे राह दिखाए चलना कैसे है यह करना कोई नहीं था उस समय बस एक पादलपन था की एक्जाम निकालना है हम लोग को आज भी मेरा कॉपी रखा हुआ है उस डेस्क में जीके जीस का विश्वास नहीं करोगे बाबू मैं कल दिखाऊंगा मैं कल दिखाऊंगा आपको इस क्लास में तीन बजे वाले क्लास में इतना सुविधा मिल चुका है समझ रहें इसका एंसर क्या होगा आपका आर्वी बिल्कूल आप लोगों को मेरा बात बहुत खराब लग रहा होगा भया एक्जाम निकल गया आप यहां पहुत गया तो बड़ा बड़ा डालेक मारना आसान है नहीं यह आप गलस सोच रहें दिमाग में पूरा गलस सोच रहें यह भी आपके जो समय चल रहा है इसमें जो इंसान अगर आपको कुछ बता रहा है तो सुनिए अच्छा लगा तो ठीक है नहीं लगा तो कांट से निकाली है लेकिन अपने महनत में कमी मत रख लिए पाबो महनत रंग एकदम लाएगा आपको कोई इंसान लिए जिसका महनत रंग नहीं लाए अगर महनत तुम्हें जान हो एकदम लाएगा अब बहुत मुस्किल भरा वक्ट से हम गुजरें तयारी किए तो बहुत मुस्किल भरा वक्ट से अब विस्वास नहीं करोगे बाबो चार-पाथ एक्जाम फेल होने क बाद बीन निकालें चारपाक एक्जाम में रिजल्टें नहीं आया इतना टूट चुके था ना पापा रेलोई में टृटी हैं क्या बोलू बहुत टूट चुके थे हम सच बता रहा हूं मैं हम को समझें में नहीं हम करे तो करे का दोस्त लोग खाली ऐही बुला था ना अरे देखेंगे रात को इतना मेहनत कर रहें और गजाम ने किलेगा बगवान तिन-तीन बजे तक बैट के स्टेट मार रहें कब होगा बगवान मेरा कब होगा एक दों बाबु बहुत तूट चुके थे हम लेकिन बाबु महनत बोलते हैं न महनत कभी न कभी रंग लाता है रंग महनत सच बोलने बाबु जूट नहीं बोलता हूं मैं की चीज़ से चलो आप सभी को धन्यवाद क्लास देखें मेरा डालक सुने और इसका सारा पीडिय अपना थोड़े देर के बादना आपको हमारे चैनल मिल जाएगा 6 बजे मैट क्लास का वीडियो अप्रोड हो जाएग से ठाह से चैनल मिल जाएगे क्लास का वीडियो एठाथ शिह करें ideia